हेलो फ्रेंड्स, Jacha Bacha Medihelp में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ कि Abortion के बाद, गर्भपात के बाद आपको फिजिकल रिलेशन कब बनाना चाहिए। अगर आप Abortion के दौरान फिजिकल रिलेशन बनाते हो तो आपको क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल सके। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको चाहे किसी भी तरह का Abortion हुआ हो, आपको सर्जिकल Abortion हुआ हो, सर्जिकल Abortion का मतलब होता है कि आपको डीएनसी हुई हो। डीएनसी में आपके यूट्रस की सफाई होती है, आपके बच्चेदानी की सफाई होती है जो आप खुद करवाते हो, या फिर आपने मेडिकल Abortion किया हो, आपने MTP KIT को यूज़ करके, मेडिसिन को यूज़ करके Abortion किया हो, या फिर आपका स्पॉन्टेनियस Abortion हुआ हो। स्पॉन्टेनियस Abortion का मतलब होता है कि आप प्रेगनेंसी कंसीव करते हो लेकिन अर्ली प्रेगनेंसी में आपको ब्लीडिंग होने लगती है, जिसको कहते हैं Miscarriage या फिर स्पॉन्टेनियस Abortion. तो चाहे आपका किसी भी तरह का Abortion हुआ हो, जब आपका Abortion होता है तो आपको ब्लीडिंग होती है और ब्लीडिंग के समय यूट्रस की जो ओपनिंग होती है, जिसको सर्विक्स कहते हैं, वो ओपन रहता है ताकि यूट्रस में जो भ्रूण डेवलप हुआ है वो बाहर आ सके। प्रेगनेंसी के दौरान यूट्रस में जो भी प्रोडक्ट बने हुए हैं वो Abortion के समय बाहर आ सकें। तो जब त-, जब आपका Abortion होता है उस समय ब्लीडिंग होती है तो उस समय आपको फिजिकल रिलेशन नहीं बनाना चाहिए, फिजिकल रिलेशन को अवॉइड करना चाहिए। अगर आप उस समय फिजिकल रिलेशन बनाते हो तो आपको इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। Abortion के बाद आपको जब तक ब्लीडिंग होती है तब तक वजाइना में किसी भी तरह का इंजर्शन नहीं होना चाहिए। तो जब आपको किसी भी तरह का Abortion हुआ हो, Abortion के बाद आपको कम से कम टू वीक्स तक आपको फिजिकल रिलेशन को अवॉइड करना चाहिए और Abortion के लगभग टू वीक्स के बाद आपको फिजिकल रिलेशन बनाना चाहिए। तो फ्रेंड्स, I hope कि अब आप इस वीडियो से ये जान गए होंगे कि Abortion के बाद आपको फिजिकल रिलेशन कब बनाना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसके अलावा अगर आपके कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। Thank you.